तो गाइस जैसे कि आपको पता है कि पाँच से छः दिन हो चुके हैं मुझे यूज करते हुए सैमसंग का Galaxy F41 smartphone, जैसे कि आप देख सकते हैं। और पाँच से छः दिन में मुझे क्या-क्या प्रॉब्लम फेस करनी पड़ी है इस फ़ोन के अकॉर्डिंग, इस फ़ोन का स्पीकर्स वगैरह आपको कैसा देखने को मिलता है, काफ़ी लोग का क्वेश्चंस था। और साथ में हीटिंग प्रॉब्लम आपको इस फ़ोन की कैसी क्या देखने को मिल जाती है, और साथ में काफ़ी कुछ कन्फ्यूजन है काफ़ी लोगों के मन पर कि क्या-क्या इस फ़ोन पर आपको अच्छा देखने को मिलता है या फिर क्या-क्या आपको इस फ़ोन पर ख़राब देखने को मिल जाता है। तो आज की इस वीडियो में आपका कन्फ्यूजन दूर होगा और साथ में Honest Opinion आपके साथ शेयर करने वाला हूँ इसी फ़ोन के अकॉर्डिंग कि मुझे क्या कैसा एक्सपीरियंस देखने को मिला इस फ़ोन के अकॉर्डिंग छः से सात दिन यूज करने के बाद, जो कि आज की इस वीडियो में आपके साथ फुल ऑनेस्टी के साथ शेयर करने वाला हूँ। सो वीडियो बहुत ही ज़्यादा इंटरेस्टिंग होगी और साथ में हेल्पफुल भी होने वाली है। इस वीडियो को बिना स्किप किए एंड तक कंप्लीट जरूर देखना। और वीडियो को स्टार्ट करने से पहले बता दूं कि छोटी सी रिक्वेस्ट है, वीडियो को लाइक नहीं किया तो वीडियो को लाइक कर देना और प्लीज चैनल पर न्यू है तो चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल आइकन को जरूर कर देना। सो गाइस वीडियो को स्टार्ट करते हैं विदाउट वेस्टिंग एनी टाइम। तो गाइस सबसे पहले तो हम बात करते हैं इस फोन की डिस्प्ले से कि डिस्प्ले आपको इस फोन की कैसी क्या देखने को मिल जाती है। तो नो डाउट डिस्प्ले में मुझे अभी तक यूज कर रहा हूँ, पाँच से छः दिन हो चुके हैं, तो डिस्प्ले में मुझे कोई भी कमी देखने को नहीं मिली है। बहुत ही ज़्यादा स्मूथ कलर आपको देखने को मिलते हैं, बहुत ही अच्छे कलर्स आपको इस डिस्प्ले का देखने को मिल जाते हैं और ब्राइटनेस भी आपको बहुत ही ज़्यादा कमाल की देखने को मिल जाती है। जैसे कि आप देख सकते हैं काफ़ी अच्छे कलर्स के साथ में इस फ़ोन की डिस्प्ले आपको देखने को मिल जाती है और साथ में आपको इस पिक्सल्स भी बहुत ही अच्छे इस डिस्प्ले के देखने को मिल जाते हैं। तो, तो मुझे ऐसा नहीं लगता कि आपको डिस्प्ले में कोई भी कमी देखने को मिलेगी, क्योंकि एमोलेड डिस्प्ले आपको सबसे बेस्ट डिस्प्ले देखने को मिल जाती है इस फ़ोन की। तो डिस्प्ले नो डाउट आप बहुत ज़्यादा इस फ़ोन की अच्छी समझ सकते हैं। साथ में गाइस सेकंड इशू था काफ़ी लोगों के मन पर कि इस फ़ोन पर आपको स्क्रैचेस वगैरह देखने को मिलेंगे या फिर आपको देखने को नहीं मिलते अगर हम बिना कवर के यूज करते हैं। तो मैं आपको स्पष्ट बता दूं बात कि इस फ़ोन की बिल्ड क्वालिटी बहुत ज़्यादा बेकार आपको देखने को मिल जाती है। वैसे तो मुझे इस फ़ोन की पर्सनली डिज़ाइन भी उतनी अच्छी नहीं लगती, जैसे कि आप देख सकते हैं। तो बिल्ड क्वालिटी आपको इतनी बेकार देखने को मिल जाती है, अगर आप बिना केस के इस फ़ोन को यूज करेंगे तो आपके स्क्रैचेस बहुत ज़्यादा आने वाले हैं आपके बैक पैनल पर, जैसे कि आप देख सकते हैं। मैंने इस फ़ोन को बिना केस के, क्योंकि फ़ोन आता है कोई भी आपको बैक केस देखने को नहीं मिलता डिब्बे के अंदर, तो आपको इस फ़ोन पर बहुत ही ज़्यादा स्क्रैचेस देखने को मिल जाते हैं, क्योंकि मेरे में कोई भी केस नहीं आया था, ना ही आपके में आएगा। तो मैंने इस फ़ोन को बिना केस के यूज किया था, तो इतने ज़्यादा स्क्रैचेस मेरे बैक पैनल पर आ चुके हैं फिलहाल में ये दो से तीन दिन यूज करने के बाद भी। तो आप ये मान के चलिए इस फ़ोन की बिल्ड क्वालिटी आपको बहुत ही ज़्यादा बेकार देखने को मिलने वाली है। मैं आपको खुद बता सकता हूँ गारंटी के साथ, क्योंकि मैंने खुद यूज किया और मेरे काफ़ी ज़्यादा स्क्रैच आ गए हैं। और डिस्प्ले की बात रही, गोरिल्ला ग्लास थ्री की प्रोटेक्शन आपको डिस्प्ले पर देखने को मिलती है, बट डिस्प्ले पर भी मैं पॉकेट पर डालता था अपने फ़ोन को तो मेरे में स्क्रैच आ गए थे ऊपर साइड पर डिस्प्ले पर भी। तो आप मतलब मान सकते हैं कि बिल्ड क्वालिटी आपको इस फ़ोन की बहुत ज़्यादा बेकार देखने को मिलती है प्राइस सेगमेंट के हिसाब से।
कोई भी आपको ग्लास बॉडी इस फ़ोन पर देखने को नहीं मिलती। तो अगर आप प्रीमियम के लिए फ़ोन लेना चाहते हैं, अगर आपको अच्छा फ़ोन चाहिए, देखने में बहुत ज़्यादा अच्छा होना चाहिए, तो आप इस फ़ोन को हो सकता है ना बाय करें, क्योंकि डिज़ाइन डिज़ाइन उतनी अच्छी आपको इस फ़ोन की देखने को नहीं मिलने वाली। और साथ जब हम बात करते हैं थर्ड इशू की, काफ़ी लोगों को कन्फ्यूजन है इस फ़ोन पर आपको Heating Issue देखने को मिलता है या फिर आपको देखने को नहीं मिलता। तो मैं आपको बता दूं, जब मैंने इस फ़ोन को परचेज़ किया था अठारह तारीख को मेरे पास डिलीवर्ड हो चुका था, फिर मैंने उससे बीस तारीख तक इस फ़ोन को यूज किया था। फिर उसके बाद मुझे काफ़ी ज़्यादा Heating Issue आ रहा था इस फ़ोन पर। गेमिंग करता था तो भी काफ़ी ज़्यादा Heating Issue आता था। अगर नॉर्मल भी यूज करता था इसको लगातार एक से दो घंटा या फिर दो से तीन घंटा यूज करता था तो मुझे काफ़ी ज़्यादा Heating Issue इस फ़ोन पर फेस हो रहा था। बट जो अपडेट आया था इसी सैमसंग के गैलेक्सी F41 smartphone पर, उस अपडेट करने के बाद मुझे थोड़ा सा कम लगा है कि इस फ़ोन पर Heating Issue आ रहा है। अभी मुझे बिल्कुल भी इस फ़ोन पर Heating Issue नहीं आ रहा। मैं खूब आज दिन भर यूज करता रहा हूँ, अपडेट करने के बाद मुझे कोई भी Heating Issue इस फ़ोन पर देखने को नहीं मिला। तो आप समझ सकते हैं अगर आप अपडेट कर लेते हैं इस फ़ोन को, अगर आपके पास अपडेट आ गया है सैमसंग के गैलेक्सी F41 smartphone पर, तो इस फ़ोन को अपडेट कर लीजिए, आपका Heating Issue फिक्स हो जाएगा। मैंने अभी तक जो ट्राई किया है वो उसमें तो मुझे ऐसा नहीं लग रहा कि Heating Issue आ रहा है अपडेट के बाद, बहुत ही कम Heating Issue आता है इस फ़ोन पर। और साथ में गाइस हम बात करते हैं इस फ़ोन के स्पीकर्स की। काफ़ी लोगों का कन्फ्यूजन है कि इस फ़ोन का आपको स्पीकर, जो आपको कॉल स्पीकर देखने को मिलता है, जैसे कि आप देख सकते हैं, इसकी वॉइस आपको काफ़ी ज़्यादा धीम देखने को मिलती है या फिर काफ़ी ज़्यादा स्लो देखने को मिलती है। अगर हम किसी को कॉलिंग करते हैं और बात करते हैं तो मैं आपको बता दूं कि ऐसा बिल्कुल भी नहीं, बहुत ज़्यादा क्लियर वॉइस निकल के आती है। मैंने खुद कॉल पर बात की थी, आज दिन भर बात करता रहा हूँ। और साथ में जो मुझे इसका वो देखने को मिला एक्सपीरियंस बहुत ज़्यादा अच्छा देखने को मिलता। पता नहीं किसने उड़ा दिया कि भाई इसमें कॉलिंग जो आपकी स्पीकर्स हैं बहुत ज़्यादा लो हैं, मुझे ऐसा नहीं लगा। काफ़ी ज़्यादा लाउड स्पीकर आपको देखने को मिल जाता है कॉलिंग स्पीकर, जो कि बहुत ही अच्छी बात होती है। तो इसके बारे में भी आप कोई भी टेंशन ना लीजिए, स्पीकर आपको काफ़ी ज़्यादा अच्छा देखने को मिलने वाला है। अगर आप कॉल पर बात करते हैं तो आपको कोई भी दिक्कत इस फोन पर देखने को नहीं मिलने वाली। और साथ में गाइस काफ़ी लोगों के मन में कंफ्यूजन किया हुआ इस फोन को परचेज करते हैं तो इसकी परफॉर्मेंस हमको बहुत ही ज़्यादा घटिया देखने को मिलने वाली है। तो मैं आपको बता दूँ कि मैं काफ़ी दिनों से यूज कर रहा हूँ, कम से कम छः से सात दिन हो ही चुके हैं, तो इसमें कोई भी मुझे दिक्कत देखने को नहीं मिली अभी तक। अभी मैं डेली टू डेली यूज में यूज करता हूँ अपने फ़ोन को, YouTube वीडियोज़ बनाता हूँ और वीडियो एडिट करता हूँ और साथ ही में थंबनेल वगैरह बनाता हूँ, तो मुझे कोई भी इस फ़ोन पर दिक्कत देखने को नहीं मिली, कोई भी लैग वगैरह मुझे देखने को नहीं मिल रहा है इस फ़ोन पर। अभी तक मैं यूज कर रहा हूँ, बिल्कुल सेफली तरीके से यूज कर रहा हूँ। बट अगर थोड़ा सा अगर आप गेमिंग हैं, गेमर करते हैं, गेमिंग करते हैं थोड़ा बहुत, तो आपको थोड़ा बहुत हो सकता है लैग देखने को मिल सकता है। अगर आप गेमिंग है तो गेमिंग के लिए तो वैसे ही ये फ़ोन नहीं बनाया गया, क्योंकि इसका चिपसेट आप जानते होंगे कि डेली टू डेली यूज में चिपसेट आपको काफ़ी ज़्यादा अच्छा देखने को मिलता है। अगर आप इस फ़ोन पर गेमिंग करने लगते हैं तो थोड़ा सा आपको लैगिंग प्रॉब्लम देखने को मिलने लगेगी। तो अगर डेली टू डेली यूज में तो सबसे बेस्ट आपके लिए हो सकता है। मैं यूज कर रहा हूँ, मुझे एक भी लैग ना ही हैंगिंग प्रॉब्लम इस फ़ोन पर फेस करनी पड़ी है। बहुत ज़्यादा स्मूथ तरीके से ये फ़ोन वर्क कर रहा है मेरे पास, बहुत ही अच्छे से चल रहा है। मैं आपको यही बोलूँगा, कोई मैं स्पॉन्सरशिप की वीडियो नहीं बना रहा, मैं अपने एक्सपीरियंस के साथ में बोल रहा हूँ। बहुत ही अच्छा मुझे डिसेंट परफॉर्मेंस इस फ़ोन पर देखने को मिल रही है, क्योंकि मैं गेमर बिल्कुल भी नहीं हूँ और गेमिंग बिल्कुल भी नहीं करता इस फ़ोन पर, तो मुझे परफॉर्मेंस बहुत ज़्यादा बेस्ट इस फ़ोन की देखने को मिल रही है।
साथ में गाइस काफ़ी लोगों के मन पर कंफ्यूजन ये भी है कि इस फ़ोन का कैमरा आपको कैसे देखने को मिलता है। तो कैमरा में थोड़ा सा मैं कमी निकालूंगा। वैसे तो टॉप क्लास का कैमरा परफॉर्मेंस इस फ़ोन पर देखने को मिल जाता है। फ्रंट कैमरा आपको 32 एमपी का देखने को मिल जाता है, बैक कैमरा आपको 64 मेगापिक्सल का देखने को मिल जाता है। बट जो आपको कैमराज के कलर्स देखने को मिलते हैं वो आप हल्के हल्के आपको रेड टाइप के देखने को मिल जाते हैं, काले काले से हल्के से आपको देखने को मिल जाते हैं। वैसे तो ज़्यादा कंडीशन में नहीं देखने को मिलते, अगर आप थोड़ा सा लाइटिंग कंडीशन में फ़ोटो लेते हैं तो आपको रेड कलर के फ़ोटोज़ देखने को मिल जाती हैं, हल्की हल्की, ज़्यादा नहीं मैं बोलूँगा। अगर आप YouTube वीडियोज सॉरी रिकॉर्ड करने के लिए अगर आप लेना चाहते हैं इस फ़ोन को तो मैं रिकमेंड नहीं करूँगा कि इस फ़ोन को परचेज़ करिए, क्योंकि जो इस फ़ोन से मैं वीडियो शूट करता हूँ YouTube के लिए वो थोड़ा सा रेड रेड कलर की मेरे चेहरे को कर देती है इस फ़ोन की वीडियो। तो ऐसा आप सोच रहे हो कि सुपर एमोलेड डिस्प्ले भाई थोड़ा सा रेड कलर तो आपको देखने को मिलेगा, बट मैंने और कोई भी I P S L C D वाली डिस्प्ले पर मैंने ट्रांसफ़र करके देखी थी अपनी फाइल को, वीडियो को, उस पर भी मेरे फेस का कलर था जो रेड रेड निकल कर आ रहा था। तो आप समझ सकते हैं कैमरा तो आपको क्लियरिटी बहुत ज़्यादा बेस्ट देखने को मिल जाएगी, बट थोड़ा सा कलर्स जो आपको देखने को मिलेंगे वो रेड टाइप के आपको कलर्स देखने को मिलने वाले हैं आपके कैमराज के। तो ये बात आप जान के चलिए कि आप फ्रंट कैमरे से लेते हैं फोटो या फिर बैक कैमरे से लेते हैं, हल्के से आपको रेड टाइप के कलर्स देखने को मिलते हैं। थोड़ा सा आपको उतनी क्लियरिटी तो देखने को मिल जाती है, बट कलर्स में थोड़ा सा आपको दिक्कत हो सकती है इस फोन के कैमराज पर। साथ ही में गाइस लास्ट बात कर लें कि इस फोन की बैटरी कैसी परफॉर्मेंस करती है। तो मैंने गाइस आज इस फ़ोन को सुबह यूज किया था और दिन भर फ़ोन को यूज किया है, कोई भी बिना रुके, मतलब काफ़ी ज़्यादा हैवी यूजर की तरह इस फ़ोन को यूज किया है। अभी भी मेरी बैटरी है 62%, मैंने 95% चार्ज की थी सुबह और साथ में अभी तक मैं बिना रुके इस फ़ोन को चला रहा हूँ, तो 62% अभी भी मेरी इस फ़ोन की बैटरी है। तो बैटरी में आपको कोई भी कमी देखने को नहीं मिलने वाली, बहुत ज़्यादा डिसेंट बैटरी आपको इस फ़ोन की देखने को मिल जाती है। बैटरी आपकी बहुत ज़्यादा लॉन्ग समय तक चलने वाली है। अगर आप दो से दिन तक भी इस फ़ोन को यूज करते हैं बिना रुके तो आपकी बैटरी बिल्कुल भी डाउन नहीं होने वाली, आपकी बैटरी बिल्कुल अच्छे से चलती जाएगी। बट मैं एक कमी निकालना चाहूँगा इस फ़ोन पर कि अगर आप चार्जिंग इस फ़ोन को करते हैं, चार्ज करते हैं, तो आपको बहुत ज़्यादा टाइम लगने वाला है। फास्ट चार्जर इस फ़ोन पर नाम का ही देखने को मिलता है, कोई भी आपको फास्ट चार्जर का सपोर्ट इस फ़ोन पर देखने को नहीं मिलता। मैं ऐसा ही बोलूँगा क्योंकि ढाई से तीन घंटे आपको इस फ़ोन को चार्ज करने में लग जाते हैं, बट बैटरी परफॉर्मेंस तो आपको बहुत ज़्यादा कमाल की देखने को मिल जाती है। तो सैमसंग को थोड़ा सा अपग्रेड करना चाहिए, इस फ़ोन के चार्जर को थोड़ा सा आपको ज़्यादा फास्ट दे देना चाहिए 25 वाट तक का, जो कि बहुत ज़्यादा बेटर होता है। अगर आप सोच रहे हैं कि हम बहुत ही जल्दी से चार्ज कर लें इस फ़ोन को, तो ऐसा बिल्कुल भी नहीं होने वाला। आपको ढाई से तीन घंटे इस फ़ोन को चार्जिंग में लगाना पड़ेगा, तब आप ये दो से दो से मतलब डेढ़ से दो दिन आप इस फ़ोन को आराम से बिना रुके यूज कर पाएंगे। बैटरी बहुत ज़्यादा आपको अच्छी देखने को मिल जाती है। सो गाइस जितनी भी कमियाँ और अच्छाइयाँ थी इस फ़ोन की मैंने आज की इस वीडियो में आपके साथ शेयर कर दी है। बट आपके मन पर कोई भी कन्फ्यूजन है तो मुझे कमेंट करके पूछ सकते हैं, मैं उसके लिए भी आपको वीडियो बनाकर तुरंत बता दूंगा। तो इतनी कुछ कमियां और साथ में अच्छाइयाँ देखने को मिल जाती हैं, और भी मुझे कोई समझ में आती है आगे चलकर तो मैं आपको वीडियो बनाकर बताता जाऊंगा। सो गाइस चैनल को जरूर सब्सक्राइब करके रखिए और नोटिफिकेशन बेल आइकन को जरूर कर देना। Thanks for watching guys.